हेलो दोस्तों, Today's Food में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ का निमोना। जी हाँ, जो आजकल हरा चना आ रहा है बूट वाला, उसका निमोना बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिए हैं छिले छिलाए चने, भी मार्केट में मिल जाते हैं और बूट भी, तो जो आपको सुविधा हो वो ले लीजिए। और फिर मैंने यहाँ पर पानी को अच्छे से उबाल लिया है और यहाँ पर मैंने एक बड़ी कटोरी चने का इस्तेमाल किया है और इनको मैं इस गर्म पानी में डाल दूँगी। दस मिनट इन्हें गर्म पानी में डालकर मैं इन्हें सिलबट्टे पर अच्छे से मोटा दरदरा पीस लूँगी। और फिर मैंने ली है कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने डाला है सरसों का ऑयल। हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया, इसमें मैंने डाला जीरा और लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। मैंने यहाँ प्याज का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि इसमें प्याज का इस्तेमाल अच्छा नहीं लगता है। इस मसाले को हम खूब अच्छे से भून लेंगे। और मैंने जो मसाले का थोड़ा सा पानी धोलकर डाल दिया है ताकि हमारा मसाला अच्छे से पक जाए। और फिर इसमें मैंने डाले थोड़े से सूखे मसाले, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ पर सब्जी मसाला इस्तेमाल किया है और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाले का यूज़ किया है। तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है सब्जी में। और अब हम इसे अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे तब तक कि जब तक कि ये अच्छे से पक ना जाए और उसमें ऑयल ना छोड़ने लगे साइड से। और फिर इसमें मैंने जो अपना चने का पेस्ट बनाकर रखा था उसे डाल देंगे और इसे हम चलाते हुए धीमी धीमी आंच पर खूब अच्छे से भूनेंगे। इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसमें अच्छा सा लालपन ना हो जाए और ये खुर्स ना हो जाए। तो अब हम इसे देखिए इस तरह चला चला के भून रहे हैं। और फिर इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक। नमक डाल लेने से क्या होगा कि ये नीचे चिपकेगा नहीं और अच्छे से भुनेगा। तो ये देखिए, ये हम अच्छे से इसे धीमी आंच पर भून रहे हैं। इसे कम से कम दस मिनट तक अच्छे से भूनना है। और फिर दस मिनट बाद हम इसमें डालेंगे आलू। अगर आप आलू नहीं खाते हैं तो आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं या फिर आलूओं को अच्छे से फ्राई करके डाल सकते हैं। तो ये देखिए मसाला हमारा भुन गया है। मैंने आलूओं को डाला है, मैंने आलूओं को फ्राई भी नहीं किया है, ऐसे ही डाला है। इसी के साथ मैं इसे दो तीन मिनट तक इसी में आलूओं को भी फ्राई कर लूँगी। आप चाहें तो पहले से भी ऑयल में फ्राई करके आलूओं को रख सकते हैं या आप पनीर को भी डाल सकते हैं, इसमें दोनों ही बहुत टेस्टी लगते हैं। और फिर यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया है। जितना आपको गाढ़ा रखना है या पतला रखना है उसके अकॉर्डिंग आप इसे पानी डालिएगा। मैं यहाँ पर दो से ढाई ग्लास के बीच पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये मैं चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। और ये देखिए पाँच मिनट बाद मैं इसे चला रही हूँ तो ये देखिए अच्छे से पक गया है, खौलने लगा है और गाढ़ा भी हो गया है और आलू हमारे अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए, और बस ये हमारा टेस्टी सा निमोना बनकर तैयार है। भाई मुझे तो ये चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग को किसके साथ अच्छा लगता है। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।